कहानी की शुरुआत में ही हम राहुल और टीना नाम के एक कपल को देखते हैं जो एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। फिर वो दोनों एक दूसरे से शादी करते हैं और उनकी एक बेटी होती है। लेकिन डिलीवरी में कुछ कॉम्प्लिकेशंस होने की वजह से डॉक्टर कहते हैं कि टीना अब नहीं बचेगी और ये बात सुनकर राहुल बहुत ही दुखी हो जाता है। इसके बाद टीना और राहुल मिलकर अपनी बेटी का नाम रखते हैं अंजलि और टीना अपनी सास को लेटर्स देकर जाती है और वो चाहती थी कि अंजलि के हर बर्थडे पर उसे एक लेटर दिया जाए। इसके बाद टीना की मौत हो जाती है। फिर हम देखते हैं कि आठ साल बीत चुके हैं और राहुल अपनी माँ और अपनी बेटी अंजलि के साथ रहता है और वो अपनी बेटी से बहुत प्यार करता है। इसके बाद अंजलि का एट्थ बर्थडे आता है और वो काफी एक्साइटेड थी अपनी माँ के आखिरी लेटर को पढ़ने के लिए। और फिर अंजलि को उसके बर्थडे गिफ्ट्स के साथ उसकी माँ की लेटर भी मिलता है और अंजलि उस लेटर को पढ़ना शुरू करती है और कहानी कुछ साल पीछे जाती है और हम देखते हैं कि इस लेटर में टीना ने राहुल और उसकी कॉलेज के लाइफ के बारे में लिखा है। और फिर हम देखते हैं कि राहुल एक कॉलेज स्टूडेंट है और कॉलेज में उसकी अंजलि नाम की एक बेस्ट फ्रेंड थी और वो दोनों एक साथ बहुत मस्ती किया करते थे और वो दोनों बास्केटबॉल भी खेलते थे और अंजलि राहुल से अच्छा बास्केटबॉल खेलती थी और राहुल जब भी जीतता था तब चीटिंग करके जीतता था। इस बात से अंजलि और राहुल में झगड़ा हो जाता था, लेकिन फिर किसी न किसी तरीके से राहुल अंजलि को मना ही लेता था। इसके बाद ही उनके कॉलेज में टीना आती है। टीना उनके कॉलेज के प्रिंसिपल की बेटी थी और वो लंदन में रहती थी और अब वो अपने आगे की पढ़ाई इंडिया में इसी कॉलेज से करने वाले थे। और पहले दिन ही टीना को देखकर राहुल को टीना बहुत पसंद आ जाती है और वो काफी ट्रिक्स यूज करता है कि वो टीना को इम्प्रेस कर सके, लेकिन टीना राहुल को ज्यादा अटेंशन नहीं देती थी। लेकिन फिर धीरे धीरे वक्त के साथ राहुल, टीना और अंजलि तीनों ही एक दूसरे के अच्छे फ्रेंड्स बन जाते हैं और राहुल और टीना एक दूसरे को पसंद भी करने लगते हैं। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अंजलि भी राहुल को पसंद करने लगती है और उसे लग रहा था कि शायद वो और राहुल एक दूसरे के लिए परफेक्ट होंगे। लेकिन टीना और राहुल की बढ़ती नजदीकियों को देखकर अंजलि बहुत जेलस फील करती थी और राहुल और अंजलि के बीच टीना के आने के बाद उन लोगों की फ्रेंडशिप पर भी असर पड़ रहा था। और इसके बाद एक दिन राहुल अंजलि को ये कहता है कि वो टीना से प्यार करता है और वो टीना को प्रपोज करने वाला है। और इसी दिन अंजलि भी राहुल को अपने दिल की बात कहने वाली थी और पहले ही राहुल के मुंह से ये बात सुनकर अंजलि का दिल बिल्कुल टूट जाता है और वो राहुल को अपने बारे में कुछ भी नहीं बताती। दूसरी तरफ राहुल जाकर टीना को प्रपोज करता है और टीना भी उसके प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेती है। फिर वो दोनों एक दूसरे को डेट करने लगते हैं। तो दूसरी तरफ अंजलि को भी यहाँ पर और अच्छा नहीं लग रहा था और वो सोचती है कि वो अपने घर वापस लौट जाएगी और अपने आगे की पढ़ाई वहीं से ही करेगी। और जिस दिन अंजलि यहाँ से जाने वाली थी उस दिन राहुल और टीना उसे रोकने के लिए रेलवे स्टेशन आते हैं, लेकिन अंजलि राहुल की किसी भी बात को सुनकर नहीं रुकती है और अंजलि को ऐसे जाते हुए देखकर टीना को भी कहीं ना कहीं ये समझ में आता है कि वो भी राहुल से बहुत प्यार करती है और उसे इस बात का दुख होता है कि वो अनजाने में ही राहुल और अंजलि के बीच में आ गई थी, लेकिन अब कुछ नहीं किया जा सकता था। और इसके बाद हम देखते हैं कि अंजलि राहुल से कोई कांटेक्ट भी नहीं रखती है और ऐसे ही बहुत सालों तक राहुल और अंजलि एक दूसरे के बारे में कुछ जानते भी नहीं थे। और इसके बाद राहुल और टीना की पढ़ाई खत्म होती है और वो दोनों शादी कर लेते हैं और उनकी जब बेटी होती है तब वो दोनों ये तय करते हैं कि वो अपनी बेटी का नाम भी अंजलि रखेंगे। और लेटर के आखिर में टीना ने अपनी बेटी से ये रिक्वेस्ट किया है कि जब वो ये लेटर पढ़ेगी तो वो उसके पापा राहुल और उसकी बेस्ट फ्रेंड अंजलि को किसी न किसी तरीके से एक कर दे, क्योंकि वो दोनों एक दूसरे के लिए ही बने थे और वो दोनों एक दूसरे के साथ ही खुश रहेंगे और यही उसकी आखिरी इच्छा है। और अपनी माँ के इस लेटर को पढ़कर अंजलि बहुत इमोशनल हो जाती है और वो ये डिसाइड करती है कि वो अपनी माँ की आखिरी इच्छा को जरूर पूरा करेगी। इसके बाद अंजलि का बर्थडे होने के बाद राहुल अपनी माँ और अपनी बेटी को लेकर टीना के पापा के घर जाते हैं टीना की बरसी मनाने के लिए और वहाँ पर अंजलि अपनी दादी और अपने नाना जी को टीना की ये लेटर देती है और वो लोग भी ये लेटर पढ़ते हैं और बहुत हैरान होते हैं और वो टीना की आखिरी ख्वाहिश पूरा करने में अंजलि की हेल्प करने की प्रॉमिस भी करते हैं। और बरसों पहले अंजलि जिस औरत के घर में पेइंग गेस्ट रहती थी वो लोग उस औरत के घर में जाते हैं और वहाँ से उन लोगों को पता चलता है कि अंजलि की तो बहुत जल्द शादी होने वाली है और ये बात सुनकर उन लोगों को बहुत बुरा लगता है और उन्हीं से छोटी अंजलि को बड़ी अंजलि का फोन नंबर मिलता है। इसके बाद वो अपनी दादी के साथ घर वापस आ जाती है और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अंजलि का अमर नाम के एक लड़के के साथ सगाई हो जाती है, लेकिन अंजलि के कुंडली में कुछ दोष थे इसलिए शादी कुछ महीने टाल दिया जाता है। और ये बात सुनकर छोटी अंजलि भी बहुत खुश होती है क्योंकि उसे थोड़ा और वक्त मिल गया था अंजलि और राहुल को एक करने के लिए। इसके बाद वो अंजलि के घर में कॉल करती है और फोन कॉल में ही वो शिमला में किसी समर कैंप के बारे में सुनती है जहाँ पर अंजलि जाएगी एज अ डांस टीचर। और फिर छोटी अंजलि राहुल के सामने ये जिद करने लगती है कि उसे शिमला के इस समर कैंप में जाना है, लेकिन राहुल अंजलि को इस बात के लिए साफ साफ इनकार कर देता है। लेकिन अंजलि अपने पापा की बात नहीं सुनती है और वो अपनी दादी के साथ शिमला के समर कैंप के लिए निकल जाती है और अपने पापा के लिए वो एक लेटर छोड़कर जाती है। और इतने दिनों तक उसे अपनी बेटी से दूर रहना पड़ेगा ये सोचकर ही राहुल को बहुत ही दुख होता है। इसके बाद वो जब समर कैंप पहुंचती है तो छोटी अंजलि के साथ बड़ी अंजलि की मुलाकात होती है और उसे देखकर वो बहुत खुश होती है और उसे अपनी माँ टीना की याद आती है। इसके बाद वो दोनों ही एक दूसरे को अपना नाम बताते हैं और उन दोनों का नाम ही एक ही है, ये सुनकर बड़ी अंजलि थोड़ा हैरान होती है और वो दोनों ही एक दूसरे को पसंद करते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि राहुल को अपनी बेटी की बहुत याद आ रही थी और वो एक टीवी शो में जाकर अपने बेटे को वापस आ जाने का मैसेज दे रहा था और यही टीवी शो अंजलि भी देख रही थी और उसे ये पता चलता है कि छोटी अंजलि राहुल और टीना की ही बेटी है और ये बात जानकर उसे बहुत बुरा लगता है कि टीना अब इस दुनिया में नहीं रही। इसके बाद वो अंजलि पर थोड़ा और ज्यादा ध्यान देने लगती है और वो उसे बहुत प्यार करती है। तो दूसरी तरफ राहुल से और रहा नहीं जाता और वो भी शिमला के इस समर कैंप में पहुंच जाता है और छोटी अंजलि यही चाहती थी। और फिर इतने सालों बाद फाइनली अंजलि और राहुल एक दूसरे से मिलते हैं और वो दोनों ही एक दूसरे को देखकर हैरान भी होते हैं और बहुत खुश भी होते हैं। लेकिन इतने सालों के फासलों के वजह से उन दोनों में वही पुरानी दोस्ती नहीं रही है। लेकिन छोटी अंजलि को टीना के लेटर से ये पता था कि कॉलेज के दिनों में राहुल और अंजलि क्या क्या किया करते थे और वो उन्हीं सारे मोमेंट्स को फिर से रिक्रिएट करती है और वो ऐसा प्लान बनाती है जिससे कि राहुल और अंजलि फिर से एक दूसरे के साथ बास्केटबॉल खेलने लगते हैं और इस बार अंजलि चीटिंग करके जीतती है और फिर से राहुल और अंजलि में झगड़ा हो जाता है। लेकिन फिर उन दोनों में दोस्ती भी हो जाती है और धीरे धीरे राहुल भी ये रियलाइज करता है कि अंजलि पहले से बहुत बदल चुकी है। अंजलि के दिल में भी राहुल के लिए जो फीलिंग्स थे वो फिर से जाग जाते हैं और राहुल और अंजलि एक दूसरे के क्लोज आने लगते हैं। लेकिन तभी एक दिन राहुल के फियांसे अमन इसे समर कैंप में उससे मिलने के लिए आ जाता है और अमन के आने के बाद सारा माहौल ही बदल जाता है और छोटी अंजलि काफी दुखी हो जाती है और सभी बहुत परेशान थे। और इसके बाद अंजलि समर कैंप के खत्म होने से पहले ही अमन के साथ यहाँ से अपने घर चली जाती है और वो तय करती है कि शादी में अब वो ज्यादा देर नहीं करेगी, शादी जल्द से जल्द होगी और वो अपनी माँ को शादी की तैयारियां करने के लिए कहती है। तो दूसरी तरफ छोटी अंजलि और राहुल बहुत ही दुखी थे और अंजलि सोच रही थी कि वो अब कैसे अपनी माँ की आखिरी इच्छा को पूरा करेगी। इसके बाद अंजलि की शादी का दिन आता है और अंजलि की शादी में राहुल, छोटी अंजलि और राहुल की माँ भी आते हैं। कोई और रास्ता ना देखकर छोटी अंजलि अमन को राहुल और अंजलि के बारे में सब कुछ बता देती है, यहाँ तक कि वो टीना के लेटर के बारे में भी अमन को कहती है, लेकिन अमन उसके कोई भी हेल्प करने के लिए मना कर देता है। इसके बाद हम देखते हैं कि शादी से पहले राहुल और अंजलि एक दूसरे से मिलते हैं, लेकिन वो दोनों एक दूसरे से बात नहीं कर पाते और वो दोनों ही काफी दुखी थे। इसके बाद अंजलि शादी के लिए मंडप में आने वाली थी, लेकिन राहुल को देखकर वो वहीं पर ही रुक जाती है और अमन अंजलि को देखकर ये समझ जाता है कि अंजलि तो हमेशा से ही सिर्फ राहुल से ही प्यार करती है और राहुल के साथ ही उसकी खुशी है। इसके बाद अमन अंजलि के साथ अपने एंगेजमेंट को तोड़ देता है और इस शादी को भी रुकवा देता है और वो अंजलि को ले जाकर राहुल को सौंप देता है और वो राहुल से कहता है कि वो अंजलि को खुश रखे। इसके बाद हम देखते हैं कि राहुल और अंजलि की शादी हो जाती है और छोटी अंजलि और अमन इस शादी को सेलिब्रेट करते हैं और सब भी बहुत ही खुश थे। और आखिर में हम देखते हैं कि छोटी अंजलि इस बात से बहुत खुश थी कि आखिरकार उसने अपनी माँ टीना का आखिरी इच्छा पूरा कर ही दिया था। और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर ही खत्म हो जाती है।